हाय दोस्तों, आपका मेरे चैनल पे फिर से स्वागत है। और दोस्तों, जैसे कि आप लोगों ने शीर्षक में देख लिया होगा, जी हाँ, आज हम इस वीडियो में दो विषयों पे चर्चा करेंगे। पहला विषय रहेगा Mahira68। जी हाँ, माहिरा का Affordable housing का जो प्रोजेक्ट था Sector 68 में, उसके बारे में आप लोग सभी जानते होंगे कि उसका लाइसेंस रद्द कर दिया है डीटीसीपी ने। आ, कुछ उनके आंतरिक मामले थे बिल्डर और कुछ कोलेबरेटर के बीच में, जिसकी वजह से ये लाइसेंस रद्द हुआ है। आ, पर देखिए, जहाँ इतना बड़ा तंत्र और सिस्टम है, मैकेनिज़्म है, चीज़ें पहले से वेरीफाई होनी चाहिए थी। जब इनको लाइसेंस दिया गया, जब इनको RERA दिया गया, तो पहले से क्यों जांच पड़ताल नहीं हुई प्रॉपर से? और ये जब प्रोजेक्ट नियर टू पोजीशन आया तो ये चीज़ें क्यों उभर के आ रही हैं, ये मेरी समझ से बाहर है और बहुत ही दुखद है। एक के बाद एक घटना इस तरह की निकल के आ रही हैं Gurgaon के रियल एस्टेट में, जो वाकई में इन्वेस्टर को या फिर जो एंड यूज़र है, जो भी Gurgaon की तरफ रुख कर रहा है, उसका एक उसको बेसिकली झटका देती है अंदर से, और वो अंदर से डरता है बेसिकली कि इस तरह के मार्केट में जाए और बाद में कुछ चीज़ें और निकल के आ जाएँ तो आगे वो क्या करे। जैसे हाल फिलहाल आप देखिए, चिंतल का इंसिडेंट हुआ, फिर आपका रॉयल ग्रीन का इंसिडेंट हुआ। रॉयल ग्रीन का इस तरह से आ, मैं कहूँगा धड़ल्ले से फ्रॉड दिखता हुआ नज़र आया, सीधा सीधा टीसीपी की साइड पे होता हुआ फ्रॉड नज़र आया। फिर अब ये माहिरा का फ्रॉड एक तरह से फ्रॉड ही कह सकते हैं, क्योंकि देखिए अब लोगों को घर नहीं मिलेंगे जिन्होंने पैसा दे चुके हैं, ऑलमोस्ट अपना पूरा पैसा दे चुके हैं, वो लोग घर आ, मतलब बेसिकली घर की उम्मीद में बैठे होंगे। और चाहे अब देखिए RERA है, अब उसके एस्क्रो अकाउंट में कितना पैसा है कितना नहीं है, ये तो RERA वाले ही बता सकते हैं। अब बिल्डर तो अपनी कन्नी झाड़ लेगा यहाँ पे, और RERA वाले भी कितना क्या बना पाते हैं, कितना समय लगता है इन चीज़ों में। तो देखिए टाइम वेस्ट हुआ, मनी वेस्ट हो रही है लोगों की। अब जिनके Loan थे शायद वो Loan अप्रूवल भी ना मिल पाए उनको, या कोई पैसा लास्ट का बचा हुआ है कोई कुछ थे, तो बैंक भी यहाँ से अपनी कन्नी झाड़ते हुए नज़र आएंगे। तो ये सारी प्रॉब्लम्स हैं दोस्तों, इस तरह की प्रॉब्लम उजागर हो रही हैं जो कि बहुत ही दुखद है Gurgaon के रियल एस्टेट के लिए। और ये मुझे कुछ हद तक जैसे नोएडा में जैसे गुफा या फ्रॉड्स हुए थे जो लगातार धीरे धीरे उसी की कहानी याद दिला रही हैं यहाँ पे। तो देखिए अब इस पे मेरी तो गवर्नमेंट से या गवर्नमेंट ऑफिशियल से दरख्वास्त है कि इसके ऊपर और सख्त हो जाना चाहिए। डीटीसीपी, टीसीपी जो आ, ये जो डिपार्टमेंट है इस पर सख्ताई होनी चाहिए, और ख़ासकर RERA के भी नियमों को और सख्त सख्ताई से इम्प्लीमेंट करना चाहिए, जिससे इस तरह की गतिविधियाँ Future में रुक जाएं। नहीं तो Gurgaon के रियल एस्टेट पे भी वैसा ही इसका नेगेटिव प्रभाव पड़ेगा जैसा कि नोएडा या ग्रेटर नोएडा में आपने देखा था।
तो बाकी अब जैसे 68 में जो होम बायर्स हैं, देखिए उनके चिंता मन में है कि उनको घर मिलेगा नहीं मिलेगा। तो देखिए घर तो मिल जाएगा आप लोगों को, पर देखिए परेशानी झेलनी पड़ेगी, वक्त लगेगा, समय लगेगा। और कितना समय लगेगा ये तो नहीं कह सकते अभी, इसके बारे में अंदाज़ा नहीं लगा सकते, क्योंकि देखिए गवर्नमेंट कार्य इतनी जल्दी होते नहीं है हमारे यहाँ पे, तो ये तो आप सब लोग जानते ही हैं। और देखिए यहाँ पे चाहे ये इंसिडेंट इस तरह का, मतलब एक तरह से मैं कहूँ कि लाइसेंस रद्द हुआ है, ये इंसिडेंट पहली बार ही देखा जा रहा है यहाँ पे Gurgaon में। बट इस तरह के इंसिडेंट कुछ फरीदाबाद में ऑलरेडी हो चुके हैं Affordable housing में, जिनके बारे में मैं जानता हूँ। एक एस आर एस ग्रुप था जो कि जिसने अपने आप को दिवालिया घोषित कर दिया गया था, कर दिया था, तो वहाँ पे भी ऐसे ही इशू देखने को मिला और लोगों ने काफ़ी पैसा दे दिया था उसके Affordable housing के प्रोजेक्ट में। अब उसको देखिए दूसरे बिल्डर के थ्रू टेक ओवर करवाया डी टी सी पी या टाउन टी सी पी वालों ने, बट उसमें समय लगा और अभी तक भी शायद वो प्रोजेक्ट डिलीवर नहीं हुआ। तो ये देरी तो रहेगी और आपको ये सब परेशानी झेलनी पड़ेगी। तो इसीलिए हम लोग बीच-बीच में देखिए आगाह करते रहते हैं अपने कस्टमर्स को कि Mahira, O S B, even though मैंने रॉयल ग्रीन के बारे में आगाह किया था, जब रॉयल ग्रीन का प्रोजेक्ट आया था तो मैंने M R G versus royal green का एक कंपैरिजन वीडियो बनाया था, तो उसमें मैंने क्लियरली बताया था कि अगर आप में क्षमता है, आप ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं तो आप रॉयल ग्रीन के साथ जाएं, नहीं तो आप एम आर जी जैसे बिल्डर के साथ जाइए। क्योंकि देखिए जिनने काम किया है, जिन्होंने लंबे समय तक काम करना है और जिनके काम के बारे में एक पता चल जाता है, एक अगर कोई काम कर रहा है लगातार मार्केट में तो उसके काम को देख के भी अंदाज़ा हो जाता है कि हाँ ये बिल्डर डिफ़ॉल्ट करेगा या नहीं करेगा। बाकी हाँ इन Future तो हम देखो किसी के भी प्रेडिक्शन नहीं कर सकते, बट हमें मार्केट में हम रहते हैं तो इतना तो हमें फिर भी एक अंदाज़ा मिल ही जाता है। तो इसलिए हमने पहले से भी सतर्क किया था, खासकर माहिरा के लिए तो मैंने एक स्पेशली वीडियो बनाया था। बट अगर कुछ लोग फिर भी इस चीज़ों को देखिए इग्नोर करते हैं और इग्नोर करते हैं तो फिर आप अपने देखिए अपने नुकसान के लिए खुद ही जिम्मेवार हैं। हाँ तो दोस्तों देखिए ये रही माहिरा या इस तरह के बिल्डर्स की बातें। और बाकी देखिए कुछ और भी मैं आपको कुछ और लिस्ट भी बता देता हूँ कि जिन कुछ बिल्डर के प्रोजेक्ट अटके पड़े हैं किसी न किसी कारणवश Gurgaon में, खासकर Affordable housing में। पिवटल ग्रुप के देखिए दो प्रोजेक्ट अटके हुए हैं, उनको ओसी नहीं मिल रहा, किसी में कोई कारण है, किसी में कोई कारण है। और ऐसे ही अगर सनरेज सनरेज बदरवाल करके एक बिल्डर था जिसका 63 ए में ही प्रोजेक्ट आया था गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड के पास, तो उसके प्रोजेक्ट को भी आज तक completion नहीं हुआ है, वहाँ पे भी completion नहीं हुआ है, वहाँ पे भी ओसी शायद अभी तक अवेटेड है। तो इस तरह से मतलब मैं कहूँगा कि एक लौता प्रोजेक्ट नहीं है, यहाँ पे आपको धीरे धीरे और प्रोजेक्ट भी देखने को मिलेंगे और इन Future हो सकता है ये लाइन जो है लंबी होती जाए, क्योंकि हो सकता है कि जो अभी ये गुफा निकल के आया है Mahira में तो ये और भी आगे बढ़े। तो इसीलिए आप जब भी कहीं निवेश करें तो बड़ी सतर्कता पूर्वक निवेश करें, पूरे मतलब एनालाइज कर लें कि बिल्डर के यहाँ पे कोई इशू तो नहीं है, बिल्डर के यहाँ से कुछ गड़बड़ तो नहीं हो सकती। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें और तभी निवेश करें और आगे बढ़े, नहीं तो अंत में आपको नुकसान झेलना ही पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, अब ये बातों को यहीं अंत करते हैं। अब हम दूसरे टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं जो कि Dwarkaexpressway से रिलेटेड अपडेट है जो कि मैं आप लोगों को देना चाहता हूं। तो देखिए, Dwarkaexpressway के ऊपर अभी करंट अपडेट आई है कि जैसे बोल रहे थे कि भाई 2022 में ये कंप्लीट हो जाएगा, बट मैंने अपने ग्रुप में तो जैसे टेलीग्राम में कई बार हमारा डिस्कशन हुआ कि ये भाई 2024 या 25 से पहले कंप्लीशन इसका दिखता नहीं है, तो वही बात सिद्ध हुई यहाँ पे। 2022 में Gurgaon मतलब गवर्नमेंट का क्लेम कर रही है अभी, मतलब वो भी देखिए पूरा होता है या नहीं होता वो नहीं कह सकते, बट एक न्यूज़ आई है, देखिए ये आर्टिकल है छपा हुआ है टाइम्स ऑफ इंडिया में, तो ये देख सकते हैं अभी स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा वो आर्टिकल। इसकी, इसका लिंक भी बेसिकली इस न्यूज़ का मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो इसमें देख सकते हैं, इसमें Haryana गवर्नमेंट ने बेसिकली क्लेम किया है कि वो अपना जो पोर्शन है 18 किलोमीटर का Haryana Haryana में वो Dwarkaexpressway का चालू कर देंगे दिसंबर 2022 तक, बट आगे Delhi के पोर्शन में समय लगेगा। और देखिए Delhi का पोर्शन जैसे मैंने देखा है हाल फिलहाल, जैसे मैं उधर से निकलता हूँ कई बारी Dwarka की साइड से तो मेरा आना जाना लगा ही रहता है, तो वहाँ पे मुझे लग रहा है करीबन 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 2-1 साल और लग जाएंगे। तो लगभग वही जो हमारा अनुमान था कि भी 4 साल से पहले ये Dwarkaexpressway का जो प्रोजेक्ट है वो कंप्लीट नहीं होगा, और वो अनुमान हमारा बिल्कुल जो लगभग था वो सही था। तो अब देखते हैं जो Dwarkaexpressway पे निवेश करने की सोच रहे हैं या निवेश कर चुके हैं तो उनके लिए थोड़ा सा झटका है, क्योंकि देखिए 4 साल अगर एक एक्सप्रेसवे को completion में लग जाएंगे, फिर उस एरिया को बसावट में और भी समय जाएगा और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने में और भी लंबा समय लगेगा। तो ये वैसे मतलब जो कहूँगा आज दोनों अपडेट थी एक तरह से अच्छी नहीं थी Gurgaon के रियल एस्टेट मार्केट के लिए, अच्छी नहीं थी, दोनों ही बुरी एक तरह से मैं कहूँगा खबरें थी। पर देखिए बुरी हो या अच्छी हो, हमें तो देखिए हमारा जो चैनल का मकसद यही है आपके तक सच्चाई लेके आएँ और आपको सही अपडेट दें, वरना गलत अपडेट देने वाले तो चैनल आपको हज़ारों मिल जाएंगे। तो आप लोग देखिए दोस्तों, अब इसमें कमेंट कर सकते हैं कि आपको क्या लगता है कि Dwarka Expressway 2024 में भी कंप्लीट हो जाएगा या आपको लगता है कि ये 25-26 तक खींचेगा, तो आप कमेंट कर सकते हैं और एक अंदाज़ा लगेगा हमें कि कितने लो, लोगों का बेसिकली ये वीडियो यहाँ तक देखा है और कितने लोग क्या सोचते हैं इसके बारे में, तो वो एक अंदाज़ा मिलेगा। तो इसीलिए आप लोग इसमें ईयर लिख सकते हैं, आपको जो सा ईयर लग रहा है, 2025 लगता है तो 2025 लिख दीजिए, 2024 लगता है तो 2024 या 2023 लगता है तो 2023 लिख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बस इतना सा था इस वीडियो में, यही इन्फॉर्मेशन देनी थी और आशा करता हूँ आपको दी गई जानकारी से संतुष्ट होंगे। और देखिए, आपको ये दी गई जानकारी, हाँ मैं मानता हूँ बहुत ज़्यादा पसंद तो नहीं आई होगी, बट देखिए सच्चाई तो सच्चाई है। तो अगर देखिए इस जानकारी से कहीं भी, भी आपको लाभ होता है तो मेरे हिसाब से आपके लिए बेनिफिशियल है। कहीं आप निवेश करने की सोच रहे थे, भाई इस जानकारी के कारण आप सतर्कतापूर्वक निवेश करेंगे तो वो आपके लिए ही लाभ ही मतलब लाभ लेके आएगा। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को यहीं अंत करते हैं और आपको जल्द मिलेंगे इसी तरह के नॉलेजेबल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों bye bye and take care.